Hello friends, मैं हुआ रुलित कुछ और इस वीडियो में हम करने वाले हैं Tenor जी की Unboxing मैं आपको बता दूँ friends, इस वीडियो में मैं इस फोन की Unboxing के साथ साथ आपको इस फोन के बारे में कुछ First Impressions भी दूँगा मैं आपको बताऊँगा इस phone के camera के बारे में इस phone की fingerprint sensor की quality के बारे में उसी के साथ मैं आपको इस phone का physical overview भी इस video में देने की कोशिश करूँगा उसी के साथ इस phone की bit quality को भी हम यहाँ पर देख लेंगे तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं friends आप देखते रहें गाइस video को तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं friends मेरे पास है टैनोर जी का यहाँ पर box जो के blue color में आपको देखने के लिए मिलता है पीछे की तरफ यहाँ पर काफी सारा कुछ दिखा गया है आप देख सकते हैं यहाँ पर color go gray उसी के साथ यहाँ पर price दिखी गई है star values दिखी गई है manufacturing का year दिखा गया है और यहाँ पर आप सारा कुछ देख सकते हैं friends नीचे की तरफ आपको कुछ स्पैस्टिकेशन देखने के लिए मिल जाती है 4G LTE plus 40 को यह phone support करता है Snapdragon 625, 5.5 inch की full HD screen, cameras के बारे में यहाँ पर दिखा गया है Android N इसी के साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं Made in China यहाँ पर दिखा गया है friends तो हम कर लेते हैं इस phone को open और सबसे पहले यहाँ पर आपको निल जाता है एक wrapper तो उसको यहाँ पर मैंने उतार लिया है friends और यहाँ पर अगर मैं box की बात करूं काफी अची matte finish के साथ आपको यहाँ पर यह box मिल जाता है हालांकि जब wrapper लगा हुआ था तब यह बिल्कुल भी महसूस नहीं हो पा रहा था कि box की quality कैसी रहेगी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं friends यहाँ पर एक ही seal आपको देखने के लिए मिलती है उसे हम खोल लेते हैं जल्दी से देखते हैं कि box content से यहाँ पर हमें क्या-क्या देखने के लिए मिलती हैं तो यहाँ पर seal को मैंने खोल दिया है यहाँ पर आपको मिल जाता है चार्जिंग अड़ेप्टर और इसके बाद आपको मिल जाता है चार्जिंग अड़ेप्टर और यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिल रहा उसी के साथ यहाँ पर आपको मिल रहा है एक SIM ejector tool जो के obviously metal का है friends इसके बाद आपको यहाँ पर box में और कुछ भी नहीं मिलता earphones आपको इस phone के box में देखने के लिए नहीं मिलेंगे तो इस box contents को हम रखते हैं side में friends और आज आते हैं वापिस phone पर तो सबसे पहले इस cover में से phone को निकाल देते हैं friends कुछ cover type में यह phone दिया गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं 10 over G जैसा कि मैंने आपको बताया 5.5 inch की full HD screen आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलती है उसी के साथ again मैं हम पर आपको weight की बात करूँ ज्यादा हलका यह phone यहाँ पर आपको देखने के लिए नहीं मिलता फिर भी अगर 4000 mh की battery को consider किया जाए तो यहाँ पर इसका weight acceptable है उसी के साथ यहाँ पर सबसे पहले अगर आप phone को हाथ में पकड़ेंगे friends आपको feel होगा जो beach वाला part है वो definitely metal का बना हुआ है लेकिन जो उपर और नीचे के parts है friends वो बने हुए है plastic के और वो एकदम से आपको feel होता है जैसे ही आपको phone को touch करते है और यहाँ पर आपको पीछे की तरफ एक sticker भी मिल जाता है इस पर RAM, ROM और कुछ IMEI information mention की हुई है यहाँ पर सबसे पहले जो देखने वाली चीज़ है friends जो power button है आपको उपर की तरफ यहाँ पर देखने के लिए मिलता है सबसे पहले हम कर लेते हैं power on इस phone को यहाँ पर देख सकते हैं 10 or powered by android अब हम देख लेते हैं जल्दी से इस phone का एक physical overview friends उपर की तरफ यहाँ पर आपको मिल जाता है 16 अक्सल का camera एक loudspeaker एक front flash उसी के साथ proximity sensor और LED notification और उसके बाद आपको नीचे की तरफ यहाँ पर आपको कोई भी touch capacity buttons देखने के लिए नहीं मिलते हैं आपको on screen navigation keys देखने के लिए मिल जाएंगी नीचे की तरफ micro USB port यहाँ पर एक speaker grill और एक mic के लिए grill आपको देखने के लिए मिल जाती है उसी के साथ अगर आप यहाँ पर right side पर देखें तो आपको power की और volume rockers मिल जाते हैं अगें आप देख सकते हैं power की आपको ऊपर की तरफ देखने के लिए मिलती है जो के नोर्मली नहीं होता पीछे की तरफ आपको 13 अपिसल के dual rear cameras देखने के लिए मिलते हैं जिसमें से एक है monochrome sensor दूसरा है RGB sensor उसी के साथ आपको dual tone dual LED flash यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है fingerprint sensor secondary microphone यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है नीचे की तरफ आपको कुछ branding देखने के लिए मिल जाती है उसी के साथ नीचे आपको antenna lines भी देखने के लिए मिल जाती है left side पर अगर आप देखें तो आपको SIM tray देखने के लिए मिल जाती है तो यह तो आप यूज कर पाएंगे 2 nano sims या अगर आप micro sd card यूज करना चाहते हैं तो आप यूज कर पाएंगे सिरफ एक sim यहाँ पर इसको हम डाल देते हैं वापिस से अंदर friends यहाँ पर उसके पाद अगर आप ऊपर की तरफ देखें तो आपको 3.5 audio jack यहाँ पर देख समय देखने के लिए नहीं मिलेगा यहाँ पर फ्रेंड्स मैं fingerprint sensor को set कर देता हूं क्योंकि हम उसको test करने वाले हैं last में और यहाँ पर आप देख सकते हैं normal setup आपको देखने के लिए मिल रहा है last में कुछ Amazon का special services कुछ offers वगारा शायर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे और अगर मैं again UI की बात करूं फ्रेंड्स हालां कि इसमें आपको pure stock Android देखने के लिए मिलता है लेकिन उपर ही आप देख सकते हैं कुछ Amazon की apps यहाँ पर मैं इस wrapper को उतार देता हूं फ्रेंड्स तांकि आप अच्छे से देख पाएं screen को तो जादा glossy screen आपको यहाँ पर जितना भी मैं इस phone को एंगल से देखने के कोशिश कर रहा हूं कोई भी दिकत मुझे यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिल रही है इसके बाद हम जल्दी से test कर देते हैं इस phone के camera को friends तो ट्राइ करते हैं कुछ photo samples यहाँ पर देने की तो box का आगे का हिसा है friends यहाँ पर हम focus करके तो जैसके आप देख सकते हैं tap to focus यहाँ पर आप यूज कर सकते हैं और autofocus का sport भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा उसी के साथ यहाँ पर shutter speed आप देख सकते हैं friends काफी तेज आपको देखने के लिए मिल रही है और अब हम देख लेते हैं इस sample को जो ह देखने के लिए मिल रहे हैं अब एक और sample हम देने के ट्राइ करते हैं तांके हम अंदाजा लगा पाए फोटो की details के बारे में तो जैसके आप देख सकते हैं इस sample को हम जूम कर रहे हैं friends और यहाँ पर आप जैसा के देख पा रहे होंगे काफी clear photo आपको यहाँ पर देखन फोटो नहीं हुई है और यहाँ पर आपको काफी सारे modes देखने के लिए मिल जाते हैं settings में आप देख सकते हैं काफी सारे options आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है उसी के साथ यहाँ पर जल्दी से हम इस phone के portrait mode को भी test कर देते हैं तो यहाँ पर है SIM ejector tool और पीछे इच्छी लेवल की editing यहाँ पर कर सकते हैं अगर मैं portrait mode की बात करता हूँ अगर आप portrait mode उसकर के photo click करते हैं friends यहाँ पर आप custom book effect create कर सकते हैं यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे हालांके काफी processing time आपको यहाँ पर लग जाता है यहाँ पर जो है परचर maximum setting पर है friends आपको book effect मीनिमम्ममें यहाँ पर देखने के मिल रहा है जैसे ही आप इस परचर को मीनिममम पर ले रहेंगे यहां पर आपको portfolio effect है और की अच्छा देखने के लिए मिल जाएगा यहां पर जैसे के आप देख पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर फ्रेंट्स काफी सारा बुके एफेक्ट आपको देखने के लिए मिल रहा है अच्छी लाइटिंग कर्णिशन पर हम अगें टेस्ट करेंगे और मैं आपको बताऊंग आगे आने के टाइम में कि कैसा कैमरा आपको इस फोन में देखने के लिए मिलता है इसके बाद जल्दी से कर देते हैं हम इस फोन का फिंगर्प्रिंट सेंसर टेस्ट फ्रेंट्स और देख देते हैं कितना तेज का फिंगर्प्रिंट सेंसर आपको देखने के लिए मिलता ह ज्यादा 100 fingerprint sensor यहां पर आपको देखने के लिए नहीं मिल रहा हालांकर ज्यादा तेज्ञ भी नहीं है काफी सार फोंस में आपको इससे तेज भी fingerprint sensor देखने के लिए मिलता है और यहां पर आप अगेन देख सकते हैं friends इस है फोन की सेटिंग्स में फ्रेंड देख लेते हैं कितनी मेमरी और स्टोरेज आपको यहां पर फ्री देखने के लिए मिल रही है तो सबसे पहले अगर आप मेमरी में देख लिए फ्रेंड है Android Nougat 7.1.2 आपको यहां पर देखने के लिए मिल रहा है और जो security patch है यहां पर अगर आप देख दीजे फ्रेंड वह आपको यहां पर august का देखने के लिए मिल रहा है मैं expect करता हूं कि जल्दी ही आपको September का security patch भी देखने के लिए मिल जाएगा तो यही था इस वीडियो के जीगा फ्रेंड हम आपके लिए रोजाना ही ऐसी वीडियो बनाते रहते हैं उसी के साथ आप उस बैल आइकन को भीट बातीजिगा तांकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिलती रहे फ्रेंड उसी के साथ अगर आप चाहते हैं कि मैं इस फोन पर आपके कहने पर कुछ special reviews फोन का करूँ वो भी आप हमें इन चिक मैंस में बता सकते हैं मैं ट्राइ करूँगा कि आप तक उस review को पहुंचा सकूँ इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद friends